नमस्कार, स्वागत है आपका Prime डिबेट में। संत रामपाल की गिरफ्तारी में विफल रही haryana सरकार को हाईकोर्ट ने ढीले रवैये पर लताड़ लगाई है। Punjab और haryana हाईकोर्ट ने सरकार के उस दलील को नकार दिया है जिसमें सरकार ने कहा था कि हिसार के करौंथा आश्रम के बाबा की गिरफ्तारी से कानून व्यवस्था बिगड़ सकती है। कोर्ट ने ये तक कह दिया कि सरकार अगर चाहे तो बंकर में छिपे अपराधी को भी पकड़ सकती है। Punjab और haryana हाईकोर्ट में संत रामपाल की पेशी haryana की नई भाजपा सरकार की किरकिरी कर रही है। हाईकोर्ट ने न सिर्फ बाबा की पेशी में ढिलाई पर राज्य सरकार के रवैये पर नाराजगी जताई, बल्कि ये तक कह दिया कि अगर सरकार चाहे तो बंकर में छिपे अपराधी को भी पकड़ सकती है। दरअसल करौंथा आश्रम के मुखी संत रामपाल के आगे haryana सरकार बौनी पड़ गई और उन्हें गिरफ्तार नहीं कर सकी। डीजीपी एसएन वशिष्ठ ने हाईकोर्ट में शपथ पत्र दायर कर कहा कि गिरफ्तारी का प्रयास किया गया था, लेकिन डेरे में बड़ी तादाद में महिलाएं, बच्चे मौजूद थे और पुलिस प्रबंध नाकाफी था। डीजीपी ने यह भी कहा कि डीसी हिसार ने सरकारी डॉक्टरों का बोर्ड बनाकर रामपाल के बीमार होने के तथ्यों की पुष्टि करवाई और पाया कि रामपाल को आराम की सख्त जरूरत है। हाईकोर्ट ने सरकार की दलीलों को खारिज करते हुए संत रामपाल के खिलाफ दोबारा warrant जारी किए हैं और सरकार को निर्देश दिया है कि 17 नवंबर तक बाबा को कोर्ट में पेश किया जाए और अगर सरकार फिर से विफल रहती है तो डीजीपी और गृह सचिव निजी तौर पर पेश होकर जवाब दें। हाईकोर्ट ने सरकार और रामपाल के वकील को नोटिस थमाते हुए ये भी पूछा है कि कत्ल केस में रामपाल की जमानत क्यों न रद्द कर दी जाए। वहीं सीनियर एडवोकेट अनुपम गुप्ता ने पैरवी के दौरान आरोप लगाया कि सरकार संत रामपाल को बचाने का प्रयास कर रही है। क्यों किसी बाबा की हैसियत कानून से ऊपर दिख रही है और क्या कानून व्यवस्था संत रामपाल की गिरफ्तारी से इस तरह बिगड़ जाएगी कि सरकार का इस पर काबू पाना मुश्किल हो जाएगा? ऐसे तमाम सवालों के जवाब जानेंगे हमारे दिग्गजों से। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है अजय शुक्ला, जो कि एडिटर इन चीफ है आज समाज के। हमारे साथ है एडवोकेट अजय जग्गा, जो कि कानून के जानकार है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे मेहमानों का चर्चा में शामिल होने के लिए। साथ ही हमारे साथ News रूम से जुड़ेंगी हमारी संवाददाता प्रियंका नेगी, जिन्होंने पूरे मामले पर Coverage की है, उनसे जानेंगे। हमारे साथ फोन लाइन पर भी जुड़ेंगे भाजपा के एक नेता जो कि haryana सरकार का पक्ष रखेंगे। लेकिन चर्चा की शुरुआत करते हैं शुक्ला साहब आपसे। आप किस तरह से देखते हैं, पूरी कानून व्यवस्था लगी हुई है, एक बाबा को पकड़ने के लिए लाखों खर्च किए जाते हैं सुरक्षा व्यवस्था पर सरकार विफल हो जाती है।
देखिए, इत्तेफाक से मैंने इस पे कल अपना संपादकीय जो परसों लिखा था, जो कल पब्लिश हुआ है हमारे समाचार पत्र में, मैंने उसमें यही लिखा था कि जो हालात जिस तरीके से, जो कि कल आपको देखने को भी मिला हाई कोर्ट में, तो कमोबेश जो हालात सरकार, न्यायपालिका और पुलिस जिस तरीके से बिहेव कर रही थी, उससे उसी पे मैंने लिखा था कि क्यों न रेड कारपेट स्वागत किया जाए इन मठाधीशों का।
जी जी, जी, बैठा दें
तो कमोबेश कहीं ना कहीं कानून सबके लिए बराबर है, हमारा संविधान कहता है, कानून में किसी को एग्जम्प्ट नहीं किया गया है।
हम्म हम्म
उसके बावजूद जब इस तरह के लोग आ रहे हैं, एक सामान्य व्यक्ति, आप गाड़ी लेकर के जाते हैं या ट्रैफिक पुलिस वाला ऐसे नाका लगा कर खड़ा होता है कि पता नहीं आप कितना बड़ा क्राइम करके निकल रहे हैं, और थोड़ा सा आपसे शायद 1-2 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड का ही अंतर होता है, तो उसमें आपको रोक करके इस तरह से वो करता है व्यवहार कि लगता है कि आप बहुत बड़े अपराधी हैं।
हम्म जी हम्म हम्म हम्म
और जो 4 मर्डर का आरोपी है उस आदमी के साथ में सरकार इस तरह से कह रही, पहले सरकार ने उसको जमानत दिलाने में इस तरह से किया कि कोई आपत्ति नहीं है, जो एफिडेविट दाखिल किया था जब उन्होंने जमानत के लिए किया था कि उसमें कि हाँ सब हमें कोई आपत्ति नहीं, जमानत दे दी जाए, जमानत हो गई।
हम्म जी हम्म जी
जमानत के बाद में अब ये स्थिति कि ऐसे नहीं ऐसे पेश करने के बाद मैं कहूँगा कि Punjab haryana हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने इस बार बड़ा अच्छा स्टैंड लिया और इस मुद्दे पे, क्योंकि इस तरह जिस तरह से बिहेव कर रहे हैं वो तो ऐसे है, और न्यायपालिका कहीं ना कहीं बिल्कुल उसके आगे ढुलमुल सी नजर आती है, लाचार सी नजर आती है।
पेश नहीं हो रहा। जी हम्म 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 हम्म
वो कहती है कि ये करके लाओ, सरकार पुलिस कहती है कि नहीं सब ये नहीं हो सकता है, एक बार हो गया दोबारा वो नहीं आया।
हम्म हम्म क्या सिस्टम का मजाक बना के रखा हुआ है?
तो इस तरह से मैं वही कह रहा हूँ। और हाई कोर्ट एक सामान्य सा कोर्ट नहीं होता, वहाँ के जस्टिस शब्द यूज होता है वहाँ के जजेस के लिए।
जी जी जी
न्यायमूर्ति है, जो न्यायमूर्ति है वो बेबस खड़ा है और सिर्फ उसको बार बार कह रहा है और वो अपने ढंग से अपने तरीके से बिहेव कर रहे हैं।
जी हम्म कोर्ट की अवमानना पहले हुई और अवमान जी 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 हम्म
जैसा कल हाई कोर्ट ने खुद भी कहा कि हाई कोर्ट ने तो ऑर्डर नहीं किया था, आप बोर्ड बना करके किस तरह से उसकी वो जांच करा रहे हैं और ये करा रहे हैं, तो उनके पास कोई जवाब नहीं था।
हम्म जी जी हम्म
जो उन्होंने एफिडेविट डीजीपी ने दाखिल किया वो ऐसा दाखिल किया जैसे कोई मतलब मूर्ख बनाने के लिए वो काम कर रहे हैं और जज वहां बैठे मूर्ख बैठे हुए हैं।
जी जी
उसके बाद में अनुपम गुप्ता ने बहुत अच्छा प्लीट किया और मैं समझता हूं उन्होंने बहुत अच्छी बात कही कि कल के दिन स्ट्रीट डॉग्स जो हैं हाई कोर्ट में चढ़ाएंगे और जो भी जैसे चाहेंगे उसको काट लेंगे।
हम्म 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 जी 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 बिल्कुल बिल्कुल जी।
तो ये हालात निश्चित रूप से।
सरकार पूरे मामले में ढीली नजर आ रही है, कहीं ना कहीं दोषी भी नजर आ रही है। पूरे मामले को जैसे डील किया है सरकार ने। जगह साहब, आपके भी जानना चाहेंगे राय क्या होगी?
देखिए, मैं समझता हूँ कि जो अदालत है वो सर्वोपरि है।
जी
कोई भी व्यक्ति कितना भी बड़ा क्यों ना हो, कानून से ऊपर नहीं है।
जी
और आप पुराना इतिहास सारा देख लीजिए, कोई आदमी कभी कानून से बच नहीं पाया, बशर्ते कोई एक्सेप्शन हो।
हम्म हम्म
और मुझे आज भी जो कानूनी प्रणाली है उसके ऊपर 100% विश्वास है।
जी
मैं ये भी समझता हूँ कि जो न्यायालय है वो ना तो असमंजस में है ना फंसा हुआ है, और जो जजेस हैं वो हमारे बहुत काबिल लोग हैं और हालात के हिसाब से वो फैसला जो है इसमें करते हैं।
हम्म जी हम्म
और हर एक केस के हालात या सर्कमस्टांसेस अपने सेपरेट होते हैं, कोई थंब रूल नहीं है कि ऐसा हो तो कोर्ट ऐसे ही करेगी।
हम्म हम्म
जो न्यायालय, जो अदालत है, उसके पास हर तरह के इख्तियार हैं, हर तरह का वो आदेश देने के, उसको इम्प्लीमेंट कराने में सक्षम है।
हम्म जी
और मैं ये समझता हूँ कि अभी भी हमारी जो कोर्ट है, ये जो हमारे जजेस हैं, वो पूरी तरह से सक्षम है इस मामले को डील कर।
हम्म हम्म पर कोर्ट जो सर्वोपरि है वो सर्वोपरि नजर नहीं आ रहा है जिस तरह से सरकार डील कर रही है पूरे मामले में।
अगर हम ये कहते हैं तो हम ये समझते हैं कि जो कोर्ट है वो ठीक तरह से कार्य नहीं कर पा रहा, लेकिन ये बात नहीं है।
हम्म
यहाँ पर हम बैठे किसी चर्चा में कल बात हुई कि उनका मेडिकल रिपोर्ट आया है, उसके बारे में आपका क्या है, तो मेरा कहना यह है कि उनका जो रिपोर्ट है वो ना मैंने तो देखा नहीं है, इसके लिए मैं तो उस पर टिप्पणी कर नहीं सकता।
हम्म जी हम्म
पर मैं ये समझता हूँ कि ये जो एक जनता को असुविधा हो रही है वो कोई शायद बहुत अच्छा एक मैसेज नहीं है, संदेश।
मैसेज नहीं है जी,
लेकिन जब जहाँ पर कानून प्रणाली की बात करते हैं तो हमारी कानून प्रणाली पूरी तरह से सक्षम है।
बात आती। हम्म
अब इसमें एक और आगे डेट दी गई, 17 तारीख को पेश करने को कहा गया।
हम्म
ये मैं समझता हूँ कि जो हमारे न्यायाधीश हैं उन्होंने हालात के मुताबिक जो बात है देखते किया होगा, तो इनसे कोई थंब रूल नहीं है कि ये गलत हो रहा है।
देखते हुए क्या है। हम्म
हाँ, जो असुविधा है वो खेदजनक है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ये सब मानते हैं, लेकिन कानून अपना काम करेगा और आपको नजर आएगा।
जी, बार बार इस तरह से जी हम्म जी
आज नहीं तो 18/11 को नजर आएगा।
जी, हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं haryana भाजपा के प्रवक्ता हैं वरिंदर चौहान, उनसे जानते हैं कि सरकार की तरफ से वो क्या रुख पेश करना चाहेंगे। जी वरिंदर, अगर आप हमारे पैनलिस्ट को सुन रहे हैं तो आपसे हमारा यही सवाल होगा कि सरकार के रवैये में संत रामपाल के मामले पर क्यों ढील बरती जा रही है?
देखिए, मेरा ये मानना है कि कहीं कोई सरकार के रवैये में ढील किसी प्रकार की नहीं है। सरकार का रवैया बड़ा स्पष्ट है। मुख्यमंत्री जी पहले दिन से ये कह रहे हैं, हर मामले में ये कह रहे हैं, और वो अब तो प्रदेश के अफसरशाही को भी उस बात को समझना और एग्जीक्यूट करना पड़ेगा कि haryana में कानून का राज है और कानून से बड़ा कोई नहीं है, चाहे वो संत रामपाल दास हो, चाहे उनसे भी बड़ी फॉलोइंग वाला कोई व्यक्ति हो, कोई भी व्यक्ति कानून से बड़ा नहीं है।
जी
अंततोगत्वा कानून सर्वोपरि है और माननीय न्यायालय का आदेश उसको एग्जीक्यूट किया जाएगा। हाँ, जो सामने सिचुएशन पैदा हो गई है कि उनके कुछ भक्त उनको घेर करके बैठ गए हैं वहां पर उनके आश्रम के बाहर, वो थोड़ी सी संवेदनशील स्थिति है।
जी
उस स्थिति को हैंडल करने का रास्ता भी होता है, वो प्रशासन को निकालना पड़ेगा। जहां तक मेरा मानना है, जहां तक मुझे समझ में आती है बात, उसकी तैयारी कर ली गई है, हो रही है, उसको कायदे से हैंडल किया जाएगा।
हम्म जी
ये भी हमेशा देखना ही पड़ता है ऐसी किसी भी स्थिति में कि अदालत के आदेश को लागू करने की प्रक्रिया में जो उनके भक्त हैं, कई मामलों में कभी कभी यूं भी कहना पड़ता है कि अंधभक्त हैं, उनको एहसास नहीं है कि वो गलती क्या कर रहे हैं। उनको समझाया किसी ने नहीं है कि भाई आप जो कर रहे हैं उसमें ना तो आपका भला है, ना बाकी लोगों का भला है, और ना ही उस व्यक्ति का भला है जिसके बचाव में वो वहां घेराबंदी करके बैठे गए हैं। तो एक पक्ष हमेशा ये होता है, समझाइश का मामला होता है कि उनको समझाया जाए, उनको कन्विंस कराया जाए।
जी
वो स्थिति अगर नहीं होती तो कहीं किसी मात्रा में
जी जी वरिंदर जी, यहाँ पे आपको रोकना चाहूंगी। वरिंदर जी, मेरे मन में एक सवाल आ रहा है, रोकना चाहूंगी। हम बाकायदा तस्वीरें देख रहे हैं करौंथा आश्रम की, वहां पर बड़े बड़े असलहे हथियार लेके सड़क पर खड़े हैं संत रामपाल की सुरक्षा में। ऐसा लग रहा है कि उनकी अपनी आर्मी है। क्या संत रामपाल की अपनी आर्मी ज्यादा सुपीरियर है? सरकार के पास पुलिस बल मौजूद है?
देखिए, सरकार से सुपीरियर कोई नहीं होता भारत में, haryana में, और कानून से बड़ा कोई नहीं है, ये बड़ा स्पष्ट है। ये अपने आप में एक अध्ययन का विषय हो सकता है मेरे लिए भी, आपके लिए भी, कि भाई पिछली सरकार ने क्या कहीं सामान्य से ज्यादा संख्या में उनके अनुयायियों को हथियारों के लाइसेंस दे दिए हैं। कोई भी वहां अगर गैर लाइसेंसी हथियार के साथ खड़ा है तो निश्चित रूप से वो कानून के दायरे में आएगा।
नहीं, इस मुद्दे पर आप पिछली सरकार को, अभी की सरकार क्या कर रही है वरिंदर जी?
मैं तो कह रहा हूँ आज की सरकार जो है उसको ये सुनिश्चित करना ही होगा कि कानून का पालन हो, नियमों का पालन हो, और कोई भी व्यक्ति रामपाल दास समेत वो अपने आप को कानून से बड़ा न करने पाए, कानून का रास्ता अवरुद्ध न कर सके। मैं समझता हूँ बहुत जल्द वहां का प्रशासन, क्योंकि मामला न्यायालय का है, आदेश न्यायालय का है, और न्यायालय के मामले में बहुत अधिक हम लोगों का कहना बोलना बनता नहीं है।
जी
एक ही बात है, जिस कोई विवाद नहीं हो सकता, कानून सर्वोपरि है। कानून और न्याय के रास्ते में कोई व्यक्ति हो उसको बाधा नहीं।
जी जी वरिंदर जी, कानून सर्वोपरि है, 17 नवंबर को पेशी होगी, ये मानकर चले?
देखिए, कानून अपना काम कर रहा है और उस रास्ते से जो भी बनता है वो 17 को होना चाहिए।
जी।
अदालत का मामला है, अदालत का आदेश है, इसमें ना सरकार ने कोई आदेश दिया है ना सरकार को तो, सरकारी अमले को तो, वहां के पुलिस प्रशासन को तो माननीय उच्च न्यायालय के आदेश को एग्जीक्यूट करना है। उसकी राह में अगर कोई बाधा है, कोई लोग कानून व्यवस्था की स्थिति पैदा करना चाहते हैं वहां पर, उनको परसुएड किया जा सकता है तो परसुएड किया जाए, और अगर वो परसुएड नहीं होते हैं तो उसके जो वैकल्पिक रास्ते हो सकते हैं वो तमाम विकल्प प्रशासन के पास खुले हैं। सबके सब विकल्पों का उपयोग उनको करना चाहिए। पार्टी के प्रवक्ता के नाते मेरा तो इस समय यही कहना बनता है।
जी जी जी, यानी सरकार कोशिश कर रही है। ये बहुत बहुत शुक्रिया वरिंदर जी हमसे फोन पर चर्चा करने के लिए। फिर हमारे साथ News रूम में मौजूद है प्रियंका नेगी, जिन्होंने इस पूरे मामले पर Coverage की है, पूरे मामले को देखा है शुरू से ही। प्रियंका, आपसे जानना चाहेंगे, लगातार सुरक्षा व्यवस्था पर इतने खर्च हो रहे हैं लेकिन रामपाल की पेशी नहीं हो पा रही, आपको नहीं लगता कि आम लोगों को इस बीच ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है?
बिल्कुल नेहा, आम लोगों को बिल्कुल जो है काफ़ी ज़्यादा सामना करना पड़ा है परेशानी का। जिस तरह से कल देखा कि पूरे Chandigarh में, ना केवल haryana बल्कि पूरे Chandigarh में पूरी जो है सुरक्षा यहाँ पे तैनात की गई थी। 30,000 के करीब जो है सुरक्षा के जवान तैनात किए गए, जिसमें CRPF के जवान, GRP के जवान और Chandigarh पुलिस खुद यहाँ पे तैनात थी। इसके साथ ही Chandigarh पुलिस ने, Chandigarh प्रशासन ने Punjab पुलिस की मदद भी मांगी थी। तो उसके बाद जहाँ पे जो हर एक जगह पे बैरिकेड्स पे नाकेबंदी लगाई गई थी, लोगों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ रहा था। हर एक व्हीकल जो भी आ रही थी Chandigarh के लिए एंटर हो रही थी, चाहे वो मोहाली से हो रही थी, जीरकपुर से हो रही थी या फिर पंचकुला से हो रही थी, सबको स्कैनिंग के थ्रू आगे भेजा जा रहा था। तो एक लंबा जाम पूरे Chandigarh में देखा जा रहा था, लोगों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ रहा था।
जी।
और ये केवल कल ही नहीं हुआ, इससे पहले भी जो दो बार संत रामपाल की अवमानना को लेकर जब भी कोर्ट में सुनवाई हुई, दोनों टाइम लोगों को बहुत ज़्यादा जो है इस तरह का सामना करना पड़ा। उनको हर बार जाम में लगातार फंसना पड़ा है। तो हर बार इस तरह से जो है जो तामझाम देखे जा रहे हैं और इसके बावजूद भी संत रामपाल जो है तीसरी बार कोर्ट में पेश नहीं हो पाए और haryana पुलिस की बहुत बड़ी नाकामयाबी रही।
जी जी प्रियंका, ऐसा लग रहा है कि Chandigarh में पेशी के लिए कोई बड़ी हस्ती आ रही है और उसके स्वागत में इतने सुरक्षाकर्मी तैनात किए जा रहे हैं, लेकिन बड़ी हस्ती के पास टाइम नहीं है इसलिए वो आ नहीं पा रहे हैं। आपको बनाए रखना चाहेंगे प्रियंका शुक्ला साहब, आपको क्या लगता है सिस्टम का पूरा इस्तेमाल हो रहा है कि एक जो अपराधी हैं उनकी पेश, आरोपी कहेंगे, आरोपी उनकी पेशी की जाए, लेकिन किस तरह से पूरे सिस्टम का मजाक उड़ाया जा रहा है यहाँ पे?
मैंने अपने एडिटोरियल में एक चीज़ लिखी थी कि सरकार, पुलिस और न्यायपालिका के स्तर पे कहीं ना कहीं एक नेगोशिएशन चल रहा है कि रामपाल को हाजिर न होना पड़े।
हम्म हम्म
और मैंने अपने एडिटोरियल में लिखा था, कोई चाहे तो उस पर वो भी कर सकता है।
हम्म
मैंने लिखा था कि जुडिशियल जो सिस्टम है हमारा, उस सिस्टम में आज इतना करप्ट हो गया है कि वहाँ पर बैठे जजेज भी उससे अछूते नहीं।
हम्म हम्म हम्म
सबसे पहले तो चूंकि करप्शन ऊपर से नीचे आता है, नीचे से ऊपर नहीं जाता है, तो करप्शन इतना ज़्यादा है, हाई कोर्ट में जज लगने के लिए किस तरीके से क्या मैनिपुलेशन होते हैं मैंने अपनी आंखों से देखे हैं, इसलिए मुझे उस पर मैं बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं करूंगा।
हम्म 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 हम्म
तो इस तरह से बैठे हुए हैं, कोई वो बोलता है, कोई सुनने को बचना चाहता है, कोई और रास्ते निकालता है।
हम्म हम्म
सरकार के लेवल पे ऑफिसर्स जा करके घरों पे मिलते हैं जजेस से, क्या नेगोशिएशन करने जा रहे हैं जज के घर पे?
हम्म हम्म हम्म
तो और आप ये रिकॉर्ड निकलवा लीजिए, मैं कहता हूं कि हाई कोर्ट के जिन जजों के पास में सुनवाई होनी थी या जो भी कुछ थे, इवन मैं बोलता हूं, मैं अपने आप को कोट करके बोलता हूं कि चीफ जस्टिस के घर पे मिलने गए लोग, ये अच्छी बात है, मैं कहूंगा कि वो उससे नहीं प्रभावित हुए, अच्छी बात है।
हम्म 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 हम्म
तो सबसे बड़ी बात है कि इस तरह की भूमिका में नजर आ रही है जब सरकार वो इंस्ट्रूमेंट का काम कर रही है। कहते हैं जैसे भाजपा के प्रवक्ता कहते हैं कि वो सरकार अपना काम कर रही है, वो पुलिस अपना काम कर रही है, कानून अपना, क्या खाक काम कर रही है? 2006 का मुकदमा है आज तक जो है ट्रायल नहीं हो पाया है।
जी, हम्म
आप बताइए, ये आप कानून है, मजाक है आपका?
हम्म
जैसे वकील साहब बोल रहे थे कि कानून पे विश्वास है, बिल्कुल विश्वास है, हम भी करते हैं और कानून के ही कारण शायद आज तक बैठे हुए हैं।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन कानून की स्थिति ये है, कानून से लोगों का विश्वास इसलिए उठता है क्योंकि जो न्याय प्रक्रिया में देरी है वो कहीं ना कहीं अन्याय को बढ़ावा देता है।
हम्म
आज देश में नक्सलवाद, ये मैं नक्सलवाद को मैंने बहुत करीब से देखा है रांची में रहते हुए, 2 साल मैं उन सबसे इंटरेक्ट हुआ हूं।
हम्म हम्म
सिर्फ नक्सलवाद इसलिए है क्योंकि हमारी न्याय व्यवस्था भ्रष्ट है और उस भ्रष्ट व्यवस्था ने ही उसको जन्म दिया है।
हम्म
लोग नक्सलियों की अदालत में जाकर के अपने मुकदमे की सुनवाई करवाना चाहते हैं, सरकारी अदालतों में जो संविधान के तहत निर्मित है उनसे बचना चाहते हैं, क्योंकि वहां जो फैसला और जितना निष्पक्ष हो जाता है, जितनी जल्दी हो जाता है, जितने कम खर्च में हो जाता है, वो उन्हें ज्यादा मुफीद लगता है।
हम्म हम्म
तो कमोबेश यही कि यहाँ पे बड़ों के लिए दूसरे नियम है, छोटों के लिए दूसरे नियम है। आप जाएंगे कोर्ट में केस फाइल करेंगे, कहेंगे नहीं साहब सुप्रीम कोर्ट में सीधे केस नहीं हो सकता है, आप पहले हाई कोर्ट जाइए या जहां भी संबंधित कोर्ट होगा जाइए।
निचली अदालतों में।
लेकिन कपिल देव चाहते हैं तो सीधे फाइल कर देते हैं।
हम्म
उसके बाद में ऐसे बहुत सारे उदाहरण मौजूद हैं, तो और उनको कॉग्निजेंस ले लिया जाता है।
हम्म हम्म
हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट लगातार आप देखिए तमाम केसेस में सो मोटो ले लेते हैं।
हम्म
आप बताइए क्यों नहीं लिया गया, क्यों नहीं कल कोर्ट ने ऑर्डर किया कि रामपाल के इतने समर्थक असलहे लेकर के वहां खड़े हैं, एफिडेविट में कह रहा है डीजीपी तो कि इतने लोग खड़े हैं, ऐसे वहां पे शांति भंग हो सकती है, ये हो सकता है, वो कह रहे हैं, तो फिर आपने उन पे कार्रवाई क्या की?
जी, हम्म हम्म
हाई कोर्ट ने ये नहीं पूछा, हाई कोर्ट ने ये नहीं कहा कि उन पे एफआईआर दर्ज कीजिए, जो भी संबंधित धाराएं हैं, क्यों नहीं उस पर कार्रवाई की गई?
हम्म यानी दोनों ही पक्ष।
जब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने वहां धारा 144 लागू की हुई थी तो इतने लोग वहां असेंबल कैसे हो सके?
हम्म जी।
इन सब चीजों का जवाब कौन देगा?
जगह साहब, जुडिशरी पर भी सवाल उठ रहे हैं।
नहीं देखिए, ये जो काम है जुडिशरी जो है, अब देखिए अगर आप जुडिशरी में जाते हैं तो आपने जयललिता के केस में देखा होगा कि क्या हुआ।
हम्म
लेकिन मैं जो ये शुक्ला जी बात कर रहे हैं, मैं उस बात से संबंधित हूँ। वो तो एक बड़ा पुराना इंग्लिश का फ्रेज है कि justice delayed is justice denied, वो है।
denied.
और कानून के अंदर कितने मामले लंबित पड़े हैं, कोर्ट के अंदर कितना रश है, जजेस के ऊपर कितना प्रेशर है, ये सारी चीज़ें, इनसे कोई आदमी नकार नहीं रहा, कोई आदमी जो ये कह रहे हैं इनसे कोई नकार नहीं है। मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि
पर कल सख्त फैसला हो आना चाहिए था सरकार के खिलाफ। और
ये जो है, देखो ये संविधान के अंदर ये जो पावर है ये जजेस के पास है, उनको केस में क्या फैसला करना है, क्या फैसला नहीं करना है, ये जो है प्रेरोगेटिव जो है ये हाई कोर्ट के जज का होता है।
जी। हम्म हम्म हम्म
उन्होंने, मैं समझता हूँ, अपने हिसाब से हालात के मुताबिक जो उनको लगा होगा वो उन्होंने किया होगा।
हम्म
रही बात कि हमारी न्याय प्रणाली में या न्याय जो जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम है, अगर उसमें कोई दोष है तो शुक्ला जी जैसे वरिष्ठ पत्रकार हैं, ये जुडिशियल रिफॉर्म्स आ रहे हैं उसमें जाना चाहिए, अपॉइंटमेंट पे है, ये सारी चीज़ें प्रक्रिया के अंदर है।
जी। हम्म हम्म
लेकिन ये ठीक है कि जो ये एक चीज़ हो रही है उसमें काफ़ी सारी खामियां हैं, लेकिन अदालत में कुछ, अदालत ने तो सरकार को भी लताड़ा है कि जी आप करिए।
हम्म हम्म हम्म
तो ऐसे है कि अदालत के पास हर तरह के हालात को निपटने के लिए हर तरह के अख्तियार और कानूनी पूरी तरह से पावर है, लेकिन वो कहाँ किस
हम्म हम्म लेकिन सरकार को लताड़ लगाई है सरकार की ओर से, आपने सुना होगा वरिंदर जी को, आपको लगता है कि इस तरह की कोशिश शुरू भी हुई है कि 17 नवंबर को पेशी हो जाएगी?
नहीं, मैं सरकार के पक्ष के बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता कि सरकार ऐसा कोई कार्य कर रही है या नहीं कर रही है। मैं तो कानून नहीं, उनकी बातों से आभास तो ये लगता है कि 17 से पहले कुछ होगा, अच्छा हो रहा है, लग रहा है कि सरकार जो है वो अपने प्रयास जो है वो कर रही है।
उनकी बातों से आभास क्या हुआ? जी। हम्म हम्म
लेकिन मैं समझता हूँ कि ये सरकार जैसे नहीं आई है, ये 17 तारीख तक जो सरकार को करना चाहिए वो सरकार ज़रूर करेगी, क्योंकि ये बात एक साफ साफ स्पष्ट है कि आप जो कहते हैं ना देर है अंधेर नहीं, आप इसको हफ्ता डिले कर लिया या करना था या नहीं कर सकते, लेकिन अंततः आप कानून से बचकर कहीं नहीं जा सकते।
हम्म हम्म जी। हम्म जी
आपको सामना तो जो है ट्रायल का करना ही पड़ेगा, या जो भी अदालत का फैसला होता है वो करना पड़ेगा।
जी। हम्म
सरकार कर रही है, अब सरकार के रवैये पर और वो क्या कर रहे हैं इसके ऊपर टिप्पणी जो है वो मेरे परिप्रेक्ष्य में, मेरे पास मैं कहीं नहीं कर सकता, क्योंकि मुझे इस चीज़ की जानकारी नहीं है।
हम्म
मैं तो हालात के ऊपर कर सकता हूँ और कानून के ऊपर विश्वास कर सकता हूँ, और जो आने वाले सुधार की ज़रूरत है, जो शुक्ला जी बात कर रहे हैं, इसके लिए भी मैं कह सकता हूँ सरकार कोशिश करे, लोग समर्थन भी करेंगे और हर आदमी चाहता है कि सुधार हो।
हम्म जी जी जी। हम्म हम्म जी। प्रियंका न्यूज़ रूम में मौजूद है हमारे साथ, उनसे एक और सवाल करना चाहेंगे क्योंकि शुरू से इस खबर पर वो Coverage कर रही हैं। प्रियंका, जिस तरह से हर बार जब भी बाबा की पेशी होती है उनके समर्थक शहर में उमड़ना शुरू कर देते हैं, हर बार स्टेशन पे, बस स्टैंड पे बहुत बड़ी भीड़ होती है, क्या इस तरह के लोगों के खिलाफ भी प्रशासन ने कुछ कार्रवाई करने की कोशिश की है?
जी नेहा, हर बार जब भी पहले दो बार पेशी हुई थी तब भी यहाँ पे समर्थक काफ़ी ज़्यादा एकजुट हुए थे और पिछले से पिछले बार जब 5 नवंबर को यहाँ पे पेशी थी उस दिन 25,000 के करीब जो है यहाँ पे बाबा के समर्थक एकजुट हुए थे और रेलवे स्टेशन पर लोगों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ा था।
हम्म
मेनली जो कुछ रेल तो ऐसी थी जिनमें बाबा के समर्थक ही भर भर के आ रहे थे, लोगों को सीट्स नहीं मिल रही थी। तो इन सबको देखते हुए कल काफ़ी ज़्यादा सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हुए थे।
हम्म
रेलवे स्टेशन पर एक दिन पहले से ही जो है जीआरपी के पुलिस बलों को वहां पे तैनात कर दिया गया था और कल सुबह सुबह 4 बजे से ही वहाँ पे जो जीआरपी के जवान है वो पूरे रेलवे स्टेशन के आसपास इर्द गिर्द चप्पे चप्पे वो वहाँ पे जीआरपी के जवान दिख रहे तो पूरी तरह से जो है सुरक्षा के इंतजाम कर रहे थे।
हम्म
और नेहा, यहाँ पे सबसे बड़ी बात ये है कि इस बार 30,000 के करीब जो है Chandigarh पुलिस या Chandigarh प्रशासन के जो है कर्मी तैनात रहे और एक भी बाबा का समर्थक कहीं पे दिखाई नहीं दिया। जबकि Chandigarh प्रशासन ने ये कहा था कि अगर बाबा के समर्थक Chandigarh में एंटर करते हैं कहीं से भी तो उनको गिरफ्तार किया जाएगा, लेकिन कल कहीं भी एक भी समर्थक उनका देखा नहीं गया। तो कहीं ना कहीं अब ये कहा जा सकता है कि जो इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी थी, इतने ज़्यादा सुरक्षा प्रबंध किए गए थे, वो वेस्ट हो गया कहीं ना कहीं।
यानी उन लोगों को, समर्थकों को पहले से पता था कि बाबा पेश नहीं होने वाले शायद। प्रियंका, बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे आपका पूरी जानकारी के लिए। शुक्ला साहब, ऐसा लग रहा है कि संत रामपाल एक बहुत बड़ी हस्ती हैं, शायद हमें और हमारे पैनलिस्ट को भी नहीं पता है ये आखिर कितनी बड़ी हस्ती है कि तमाम सारी व्यवस्था लगी हुई है और इतने समर्थक इकट्ठा हो जाते हैं और सब बस एक दूसरे को देखते भर जा रहे, मामला सुलझ नहीं रहा, उलझता जा रहा है।
मैं आपको वही चीज़ अभी मैडम नेगी बता रही थी कि 3 बार उनकी पेशी के लिए डेट तय हुई और सारी चीज़। उसके बाद आपको एक चीज़ बताएं, हर बार जो है Chandigarh प्रशासन ने यहाँ पर धारा 144 लगाई।
लगाई थी जी।
इस बार तो नहीं आए लोग, पिछले 2 बार जो है लोग आए और किस तरह से आए और क्या न्यूसेंस क्रिएट हुई सबको सबके सामने हम सब ने देखा है।
जी, पिछली बार आए थे।
वकील साहब जो बता रहे थे, वकील साहब की बात से मैं 100% सहमत हूँ। वो कानून के और कानून के उसके बारे में ही चर्चा कर सकते हैं, लेकिन एज ए खबरनवीस होने के हैसियत से मैं कुछ चीज़ें जो शेयर कर सकता हूँ, चूँकि हम उस एस्पेक्ट से भी देखते हैं।
जी। जी जी।
तो मुझे लगता है मैं एक SMS, चूँकि वैसे तो पर्सनल है, मैं शेयर कर सकता था, Chandigarh पुलिस के एक Top ऑफिसर को मैंने किसी चीज़ का एक SMS किया, उसका मुझे SMS पे जवाब आया कि ऐसे ऐसे ये है, ये बात मैं बता रहा हूँ 8 तारीख की। तो उसने कहा बाबा रामपाल के ने मेरा ये सब वो समस्या खड़ी कर दी है। तब मैंने उसे SMS में किया कि वो तो आ नहीं रहा है। तो उसने कहा हाँ मुझे भी ये इन्फॉर्मेशन है, लेकिन एहतियातन तैयारी तो करनी पड़ेगी। एहतियातन तैयारी के चक्कर में 35 लाख रुपया का सिर्फ वो खर्चा, सैलरीज नहीं जुड़ी हुई, वो खर्चा जो एडिशनल खर्चा हुआ है, हाँ मतलब जो उसमें उन्हें खर्च करना पड़ा।
जो फंक्शनिंग खर्चे हैं जी।
ये सिर्फ Chandigarh की बात बता रहा हूँ। haryana में कितना हुआ होगा वो haryana का मैंने काउंट नहीं किया है, यहाँ का मुझे एग्जैक्ट फिगर पता है इसलिए मैं बता रहा हूँ।
जी जी।
तो कमोबेश आप ये देखिए कि वो 45 लाख जनता की गाढ़ी कमाई का बर्बाद हो गया, लोग परेशान हुए, पुलिसकर्मी जो ओवर ड्यूटी की उन्होंने।
दिन भर खड़े रहे जी।
मैं सुबह सैर पे जाता हूँ लेक पे, 5:30 बजे के करीब वहाँ पे मुझे 2-3 पुलिस ऑफिसर्स मिले, नमस्कार हुई, तो मैंने कहा कैसे, तो कहें अरे आज बाबा वाला तो इस चक्कर में सारा 4 बजे से है।
बहुत बड़ी हस्ती नजर आ रहे हैं जी।
तो मतलब कमोबेश ये स्थिति ये हो गई कि बाबा सकुशल आ जाएं, बस इसके लिए हाथ जोड़े खड़े थे।
जी जी।
अरे हुजूर, आप एक प्रकार से एक मर्डर के एक्यूज्ड को इस तरह से प्रोटेक्ट करके, मैं नहीं कहता हूँ, कानून कहता है कि अपराधी हो या जो भी हो, प्रोटेक्शन का उसे अधिकार मिलता है, जबकि और ये अदालत का राइट है कि वो किसको क्या दे।
जी जी।
लेकिन जो विवेकाधिकार है जजेस के पास, उनकी कोई जवाबदेही ना होने के कारण सबसे बड़ी समस्या वहाँ है।
हम्म हम्म
ये निश्चित रूप से जैसा वकील साहब ने बताया कि ये संशोधन करने के बारे में चर्चाएं चल रही हैं, तो वो सारी चीजें, लेकिन कहीं ना कहीं इतने लाचार हैं, सरकार लाचार है, इतनी बड़ी सरकार जो जिसे कहते हैं हम सरकार हैं, वो सरकार लाचार है।
हम्म। चल रही है जी। हम्म हम्म
वो पुलिस जो आदमी को जाती है घर से बाल पकड़ के उठाती है और कहीं भी वो कर देती है, कहते हैं हम अभी हम करके सब निकाल लेंगे, जो बेचारे ने नहीं किया होता है वो भी कबूलने लगता है।
हम्म
तो कमोबेश वो पुलिस बिल्कुल हाथ जोड़े खड़ी है कि हाँ बाबा आइए आप के हम सलाम करने, बिल्कुल।
हम्म। तो जो वीआईपी कल्चर है वो मौजूदा सरकार में भी देखने को मिल।
और कहीं ना कहीं न्यायपालिका इस इंतजार में बैठी है, जज बैठा है कि बाबा आएंगे, बाबा आएंगे, बाबा आएंगे, और शाम को होता है कि बाबा तो आएंगे नहीं, आप अपने घर जाइए।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया मेहमानों का हमारे साथ चर्चा करने के लिए। तो उम्मीद करेंगे कि चर्चा से थोड़ी बहुत ये उलझन सुलझी होगी जनता की, बाबा 17 नवंबर को भी आएंगे या नहीं। फिलहाल Prime डिबेट में बस इतना ही। नमस्कार।
खबरों की दुनिया में आइए, हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।